देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है one into two, two into two square, three into two cube, NCERT में गलत लिखा है, टू स्क्वायर लिखा हुआ है, n into two power n, ये प्रूफ करना है। और ये R.D.SHARMA का टेंथ क्वेश्चन भी है, आर डी का ये टेंथ क्वेश्चन भी है। तो वही बात, स्टेप वन, हेडिंग डालो चाहे नहीं डालो, डाल देते हैं हम इसलिए कि अलग अलग तीन स्टेप में क्लियर हो जाता है। For n is equal to one, L H S की वैल्यू क्या आएगी, टू आएगी, और आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, देखो एन को वन रखोगे तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, है ना, ये पूरा स्टेप जीरो हो गया तो टू बचेगा, इज इक्वल टू टू। तो आपने क्या देखा, L H S is equal to R H S, so given expression is true for n is equal to one. Step two में क्या करेंगे, for n is equal to k, हमने मान लिया के के लिए सही है, तो क्या बनेगा ये one into two plus two into two square up to k into two to power k is equal to k minus one in bracket two to power k plus one plus two, ये टू आ गया। स्टेप थ्री देखिए, step three for n is equal to, अब हमको लगता है स्टेप पकड़ में आ गए होंगे, के प्लस वन। अब इसके लेफ्ट हैंड साइड में इनको के प्लस वन लिखेंगे, एल एच एस में लिख देंगे taking L H S of equation one, तो one into two plus two into two square up to, यहाँ पर आएगा k plus one into two की पावर के प्लस वन, इसके पहले आएगा k into two to power k, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक क्या करेंगे, यूजिंग इक्वेशन नंबर टू, तो देखो ये यहाँ से यहाँ तक का सेम चीज़ है, तो यहाँ क्या लिख देंगे आप, यहाँ लिख देंगे k minus one into two की power k plus one plus two, किसकी जगह लिखा हमने, इसकी जगह, और plus k plus one into two to power k plus one. अब देखो अगर हम राइट हैंड साइड में एन को के प्लस वन लिखते तो आता क्या, देखो एन को के प्लस वन लिखोगे तो यहाँ आएगा k plus one minus one, के आता, और टू की पावर क्या आता, के प्लस टू आता और प्लस टू आता, यानी ये रिजल्ट आपको प्रूफ करके लाना है, ठीक है। अब जरा इन दोनों स्टेप को देखो, इन दोनों स्टेप में क्या कॉमन दिख रहा है, two to power k plus one common दिख रहा है, अंदर क्या बचेगा, यहाँ से बचेगा के माइनस वन प्लस यहाँ क्या बचेगा के प्लस वन, और ये वाला टू बाहर लिख दो, है ना। अब जरा इसको हम रास्ता क्लियर कर लेते हैं, ये टू और टू कट गया तो आ गया two to power k plus one into two k plus two. देखो टू की पावर के प्लस वन और इंटू टू की पावर वन, ये के पहले कर दो तो के इंटू टू की power k plus two plus two. अगर मैं एन को के प्लस वन रखता हूँ तो राइट, राइट हैंड साइड में यही आता है, is equal to R H S.
So given expression is true for n is equal to k plus 1, it means it is true for all the values of n. This much questions are sufficient for this video, otherwise, uh, ज़्यादा हो जाएगा। राइटिंग थोड़ा गंदी है, बार-बार हम कहते हैं, लेकिन कंटेंट ठीक है, हमने समझाने की पूरी कोशिश की है। अगर आपको लगे कि ठीक है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार, गुड नाइट।